प्रेज the Lord. आप सबको जय मसीह की। मैं परमेश्वर का धन्यवाद देता हूँ आज की सुबह दिखाने के लिए। एक और दिन परमेश्वर ने हमारे जीवन में जोड़ दिया, हम परमेश्वर को कोटि-कोटि धन्यवाद दें। Praise the Lord. एक नया संदेश लेकर मैं आपके सम्मुख उपस्थित हूँ। मैं आपका दोस्त Pastor Raj Massey. तो बने रहिएगा मेरे साथ और फिर से एक और विशेष संदेश मेरे पास है और ये संदेश जो है ये प्रभु के लोगों के लिए है जो अपने आप को पास्टर, अपने नाम के आगे पास्टर, रेवरेंट, एवेंजलिस्ट या जो कुछ भी ऊंचा ओहदा है वो लगाते हैं। लेकिन मैं बुराई नहीं कर रहा हूँ किसी की, क्योंकि ये मेरा काम नहीं है, ये संदेश ही ऐसा है। तो आ, मैं कहना ही चाहता हूँ कि सोशल मीडिया पर, सोशल मीडिया पर यूट्यूब हो गया, फेसबुक हो गया, ट्विटर हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, इन जगहों पर जब हम देखते हैं तो आ, बहुत से पास्टर लोग पास्टरों की ही बुराई करते हैं। हंगामा मचा हुआ है सोशल मीडिया पर, हंगामा मचा हुआ है। ऐसा ज़ोर ज़ोर से चिल्ला चिल्ला कर बुराई करते हैं, हम उनको बुरा भला कहते हैं और कुछ भी कहने से डरते नहीं हैं, नहीं डरते। जबकि यहूदा की पत्री में लिखा है एक अध्याय में कि जब मिकाएल मूसा की लोथ को लेकर जा रहा था तब शैतान ने उससे उससे छीनने की कोशिश की, तो उसने उसको उससे लड़ने का साहस नहीं किया, बल्कि उससे ये कहा कि प्रभु तुझे डांटे। तो हमारे पर, हमारे पास इतना हियाव कैसे आ गया? हम कैसे कुछ भी किसी पास्टर को कह सकते हैं? क्या हम जानते हैं कि उसने कितनी मेहनत करके ये मुकाम पाया है? क्या हम जानते हैं कि वो परमेश्वर का बुलाया हुआ है या नहीं है? ऐसा क्यों है? क्यों हंगामा मचा हुआ है सोशल मीडिया पर? बहुत दुख होता है ये देखकर कि परमेश्वर के लोग कहलाने वाले बड़े-बड़े ओहदे पर बैठे हैं, ऊंचे-ऊंचे ओहदे पर बैठे हैं, जिनके लाखों फॉलोवर्स हैं, वो तक पास्टर्स की बुराई करते हैं। ये बहुत दुख की बात है। मैं इस बात पर ताज्जुब करता हूँ कि इतने बड़े ओहदे पर बैठने के बाद भी आपके मुंह से बुराई निकल रही है, इसका मतलब आप वचन को पढ़ते नहीं हैं। Praise the Lord. हम न्याय करने बैठ जाते हैं। हमने सोशल मीडिया को न्याय का अड्डा बना लिया है, जबकि न्याय करना सिर्फ और सिर्फ परमेश्वर के हाथ में है। Praise the Lord. जब कैन ने, जब कैन ने हाबिल की हत्या कर दी तो वो भागा भागा फिर रहा था, और जब वो परमेश्वर के पास आया, उसने परमेश्वर से कहा कि तूने तो मुझे बहेतु और भगोड़ा बना दिया है, अब जो लोग हैं वो मुझे देखेंगे, मुझे मार डालेंगे। तब परमेश्वर ने पता है क्या कहा उससे?
कि जो कैन को मारेगा उससे सात गुना पलटा लिया जाएगा। इसकी क्या वजह थी? वो तो खून ही था, उसे तो मार डालना चाहिए था। उसका एक ही कारण है दोस्तों कि परमेश्वर नहीं चाहता कि मनुष्य मनुष्य का न्याय करे। न्याय करना परमेश्वर के हाथ में है। वचन कहता है जो बुरा करेगा वो अपनी बुराई का फल पाएगा, वहाँ किसी का पक्षपात नहीं है, चाहे मैं हूँ चाहे कोई भी हो। बुरा जो करेगा, कुलुस्सियों तीन की पच्चीस में लिखा है, जो बुरा करेगा वो अपनी बुराई का फल पाएगा, वहाँ किसी का भी पक्षपात नहीं है। परमेश्वर किसी का पक्ष नहीं करता, तो फिर हम कौन हैं जो न्याय आसन पर बैठकर पास्टरों का न्याय करते हैं? पास्टरों का, जिन्होंने पता नहीं कितनी मेहनत करके ये मुकाम पाया होगा। चलिए मान लेते कोई बिना बुलाए भी परमेश्वर की सेवा में आ जाते हैं, तो हमें उनको बोलने का कोई हक नहीं है। परमेश्वर देख रहा है, परमेश्वर अच्छा बुरा सब जानता है, परमेश्वर अपना आप उनको दंडित करेगा और एक दिन हटा देगा, परमेश्वर हटा देगा वहाँ से। तो हम कौन होते हैं ये हंगामा करने वाले? तो इसी विषय पर कुछ बातें मैं बाइबल से आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि अगर हम पास्टर हैं, अगर हम प्रभु के दास दासियाँ हैं, अगर हम प्रभु की सेवा कर रहे हैं तो हमें कैसा होना चाहिए। एक छोटी सी प्रार्थना के साथ मैं आज के वचन को शुरू करूँगा। आइए प्रार्थना में शामिल हो जाइए। जीवित और महान दयालु पिता परमेश्वर, तेरा धन्यवाद देता हूँ, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तेरी बड़ाई करता हूँ प्रभु, क्योंकि तू इस योग्य है। विनती करता हूँ प्रभु जी, आज के वचन को शेयर करने मेरी मदद सहायता कर, मेरे होठों को, मेरे दिल दिमाग को छूकर ब्लेस कर, मेरी आत्मा मेरा शरीर तेरे ही कब्जे में होता कि बोलने वाला मनुष्य नहीं बल्कि तेरा आत्मा हो। जो भी गुण भेद की बातें इस वचन में छिपी हैं, उन वचन के द्वारा प्रभु तू हमसे बोल और बातचीत कर। जितने भी लोग इस वचन को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, सबको आशीषित कर, सबकी रोग बीमारी चिंता परेशानियां दूर कर। प्रभु यीशु के नाम से मांगता हूँ, आमीन। Praise the Lord. तो आइए आज के इस संदेश को हम शुरू करते हैं। हम सबसे पहले देखेंगे रोमियो की पत्री, उसका बारह अध्याय और उसके बीस पद में क्या लिखा है। क्योंकि जब हम बाइबल पढ़ते हैं तो हमारा जीवन भी बाइबल के अनुसार होना चाहिए। जो बाइबल कहती है वैसे हमें होना चाहिए। क्यों? क्योंकि परमेश्वर की डिमांड है, बाइबल की डिमांड है। परमेश्वर चाहता है कि मनुष्य का जीवन बाइबल के अनुसार हो, बिब्लिकल लाइफ हमारी होनी चाहिए। तो क्या कहती है बाइबल हर एक जन के लिए, हर पास्टर के लिए, रेवरेंड के लिए, डीकन के लिए और एवेंजलिस्ट के लिए, अपोस्टल के लिए, सबके लिए क्या कहती है बाइबल? देखिए यहाँ लिखा है, ये सबके लिए है। ये वचन सिर्फ कांग्रेगेशन के लिए नहीं है, लोगों के लिए नहीं है, जिन जो भीड़ आपने इकट्ठा कर ली है, ये वचन उनके लिए नहीं है। अगर आप पढ़ रहे हैं तो ये आपके लिए भी है, मैं पढ़ रहा हूँ तो ये वचन मेरे लिए भी है। तो यहाँ लिखा है, परंतु यदि तेरा बैरी भूखा हो तो उसे खाना खिला, यदि प्यासा हो तो उसे पानी पिला, क्योंकि ऐसा करने से तू उसके सिर पर आग के अंगारों का ढेर लगाएगा। हमारा बैरी, अगर हमारा बैरी है कोई तो उसे हमें मार नहीं डालना, हमें उसकी बुराई नहीं करनी, हमें उसके, उसके कामों को उजागर करके लोगों में उसकी हंसी नहीं उड़ानी। बाइबल कुछ और ही बताती है। यीशु मसीह भी कहते कि कोई तेरे दाएं गाल पे थप्पड़ मारे तो दूसरा भी उसकी ओर फेर दे। तो यहाँ लिखा है, परंतु यदि तेरा बैरी भूखा हो तो उसे खाना खिला, और यदि प्यासा हो तो उसे पानी पिला, क्योंकि ऐसा करने से तो उसके सर पर आग के अंगारों का ढेर लगाएगा। आग के अंगारों का ढेर लगाने का मतलब है वो कायल हो जाएगा, कहेगा मैं इतनी बुराई करता हूँ उसकी और ये मेरे साथ भलाई किया जा रहा है। Praise the Lord. तो हम बुराई करने वाले कौन हैं फिर? यही बात, यही बात नीति वचन में भी लिखी है। आइए उसको भी देखेंगे हम। 25 अध्याय और उसके 21 पद में क्या लिखा है। नीति वचन 25 अध्याय उसके 21 पद में लिखा है, 21 और 22 पद में, यदि तेरा बैरी भूखा हो तो उसे रोटी खिलाना, और यदि प्यासा हो तो उसे पानी पिलाना, क्योंकि इस रीति से तू उसके सिर पर अंगारे डालेगा और यहोवा तुझे इसका फल देगा। तो परमेश्वर से फल पाने के लिए हमें परमेश्वर को न्यायी बने रहने देना चाहिए। बाइबल क्या चाहती है? बाइबल चाहती है कि हमारा कोई भी बैरी ना हो, हमारा कोई भी दुश्मन ना हो। अगर है तो हम बाइबल के अनुसार नहीं चल रहे। अगर कोई हमारी बुराई कर रहा है तो हम बाइबल के अनुसार नहीं चल रहे। अगर हम किसी की बुराई कर रहे हैं तो हम बाइबल के अनुसार नहीं चल रहे। ये बाइबल की डिमांड है, ये मैंने नहीं लिख दिया, आप अपनी बाइबल में पढ़ सकते हैं। हम और देखते हैं कि फिलिप्पियों की पत्री 4 अध्याय और इसके 4 पद को मैं पढ़ूंगा। देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण बात है ये। यहाँ पर क्या लिखा है ध्यान से सुनिएगा। उस बात को हम छोड़ जाते हैं। क्या याद रहता है हमको कि प्रभु में सदा आनंदित रहो। उसके बाद भी कुछ लिखा है, कभी उसे भी पढ़ लें, उसे भी समझ लें कि उसका अर्थ क्या है। यहाँ लिखा है प्रभु में सदा आनंदित रहो, मैं फिर कहता हूँ आनंदित रहो, 4 आयत में। लेकिन 5 आयत में संत पौलुस ने क्या लिखा है, तुम्हारी कोमलता सब मनुष्यों पर प्रकट हो, प्रभु निकट है। सब मनुष्य कौन है? सबका मतलब है प्रत्येक मनुष्य, एक एक मनुष्य। हम, हम जिसको अपना बैरी समझते हैं, अपना दुश्मन समझते हैं, वो भी है। ये नहीं कि हमारे, हमारे रिश्तेदारों के प्रति ही हमारी कोमलता प्रकट हो। एक छोटी सी बात बताता हूँ मैं। एक बार काफ़ी चौड़ा रोड था, कोई 25 फुट का रोड होगा, रोड होगा। तो मैं और मेरी बड़ी सिस्टर बातें करते हुए हम पैदल जा रहे थे वहाँ से। तो पीछे से कोई व्यक्ति अब बहुत घंटी बज, साइकिल पे आ रहा था वो, हाँ, टड़न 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 घंटी बजाया जा रहा, घंटी बजाया जा रहा बहुत तेज़। तो साथ में बहुत जगह है, वहाँ से निकल सकता है वो, लेकिन फिर भी घंटी बजाया जा रहा है। तो बात करते करते मेरे को अंदर से गुस्सा आ गया। बस मैंने कहा क्या है यार, ये हम इतनी रास्ता है यहाँ से निकल सकता है ये। और मैंने जब पीछे मुड़कर देखा तो गुस्से में तो मैं भरा हुआ था, जब मैंने पीछे मुड़कर देखा तो वो मेरा बड़ा भाई था।
वो हमें, हमें आकर्षित करना चाह रहा था कि पीछे मुड़ कर देखो मैं आ रहा हूँ, लेकिन मैं गुस्से में भर गया और जैसे ही मैंने मुड़कर देखा तो, तो मेरा भाई है, मेरा गुस्सा उड़ गया सारा, क्योंकि मेरा भाई था। कोई और होता तो मैं भिड़ जाता, हो सकता है लड़ाई झगड़ा हो जाता, क्या से क्या हो जाता। तो हमारी कोमलता सिर्फ अपनों तक ही सीमित ना रहे। मैंने मुड़ के देखा, मेरा भाई था, अगर कोई और होता तब भी मेरा क्रोध नहीं होना चाहिए था। मैं से कहता भाई इतना रास्ता यहाँ से निकल जाओ। तो हमारी कोमलता सब मनुष्यों पर प्रकट होनी चाहिए, सब मनुष्यों पर, सिर्फ अपनों पर नहीं। एक गाना बहुत अच्छा है, अपनों को तो इस दुनिया में सब प्यार करते हैं, गैरों को भी प्यार करना मसीहा सिखाते हैं। तो यही तो सिखाया प्रभु ने हमको। और हम सोशल मीडिया पर क्या कर रहे हैं, लड़ाइयाँ झगड़े तफरके कर रहे हैं, आपस में पास्टर पास्टर को बोले जा रहे हैं। ये क्या दिखा रहे हैं हम संसार को, क्या दिखा रहे हैं? जबकि प्रेम का संदेश तो सिर्फ यीशु मसीह ने दिया है और हम उसका उल्टा कर रहे हैं। Praise the Lord. तो यहाँ पर लिखा है कि तुम्हारी कोमलता सब मनुष्यों पर प्रकट हो। सब का मतलब सब है, उसमें सब आ गए। Hallelujah, praise the Lord. और थोड़ा सा अगर हम आगे चलें तीतुस की पत्री में, तीतुस की पत्री नए नियम की ये पत्री है जो संत पौलुस ने लिखी है, उसका तीन अध्याय एक और दो पद में पढ़ूंगा। लिखा है, लोगों को सुधि दिला कि हाकिम और अधिकारियों के अधीन रहें और उनकी आज्ञा मानें और हर अच्छे काम के लिए तैयार रहें। दो आयत में देखिए क्या लिखा है, किसी को बदनाम ना करें, झगड़ालू ना हों, पर कोमल स्वभाव के हों और सब मनुष्यों के साथ बड़ी नम्रता के साथ रहें। सब मनुष्य लिखा है यहाँ पर, अपनों के साथ नहीं लिखा, रिश्तेदारों के साथ नहीं लिखा, सब मनुष्यों के साथ कैसे रहें, बड़ी नम्रता के साथ रहें। सब मनुष्य पे हमारी कोमलता प्रकट हो, सब मनुष्य में हमारी नम्रता दिखाई दे। लिखा है कि सब मनुष्यों के साथ बड़ी नम्रता के साथ रहें, हम कोमलता के साथ रहें। अपनी कोमलता रिश्तेदारों पर ना दिखाएं, दूसरों पर भी दिखाएं। Praise the Lord. मैं जब शिक्षा लेता हूँ, जब मैं बाइबल क्लास लगाता हूँ, तो मैं स्टूडेंट को एक बात ज़रूर सिखाता हूँ कि यदि आपकी लाइफ में आपका कोई दुश्मन है तो आप प्रभु में नहीं हैं, आप प्रभु में नहीं हैं, आप उससे मेल मिलाप कर लीजिए। यीशु मसीह ने कहा कि जब तू भेंट वेदी पर लाए और तेरे मन में ध्यान आ जाए कि मेरे भाई के मन में मेरे प्रति कुछ बात है, तो सबसे पहले जाकर अपने भाई को मना ले, भेंट वहीं छोड़ दे, वो कबूल नहीं की जाएगी, वो स्वीकार नहीं की जाएगी। Praise the Lord. ये प्रभु की शिक्षा है। हमें प्रभु की शिक्षा पे तो चलना है, हम संसार की रीति पर क्यों चलें? लड़ाई झगड़े कराना तो शैतान का काम है।
फूट डालकर शासन करना शैतान का काम है, तो हमें उन पर अमल नहीं करना, हमें बाइबल पर अमल करना है। हम अपना काम करें, वो अपना काम करें। यदि बुरा करेंगे तो परमेश्वर उन्हें खुद देखेगा। Praise the Lord. और थोड़ा सा आगे चलेंगे हम, तिमुथ-, दूसरा तीमुथियुस 2 अध्याय और उसके 24 पद को मैं और ज़रूर पढ़ना चाहूँगा। दूसरा तीमुथियुस 2 अध्याय 24 पद, यहाँ पर लिखा है, और प्रभु के दास को झगड़ालू होना नहीं चाहिए, पर सबके साथ कोमल और शिक्षा में निपुण और सहनशील हो। सबके साथ, हर जगह में जहाँ भी पढ़ा लिखा, सबके साथ, सब हमारी कोमलता सब मनुष्य पर प्रकट हो, सबके साथ हम नम्रता के साथ रहें। और यहाँ लिखा है कि, अ, सबके साथ कोमल और शिक्षा में निपुण और सहनशील हो। हमारा सहनशीलता है नहीं हमारे अंदर, हम तुरंत उग्र हो जाते हैं, बुराई करने लग जाते हैं। और इसके कई कारण हैं। एक कारण तो ये भी है कि हम लोगों को, अ, अपना बनाना चाहते हैं कि उनके पास्टर की बुराई करके ये मेरे पास आ जाए और, अ, मेरे, मेरे फॉलोवर्स बन जाए। <laughs> ऐसा परमेश्वर तो नहीं चाहता। तो यहाँ पर हमने पढ़ा है दूसरा तीमुथियुस 2 अध्याय 24 पद में, और प्रभु के दास को झगड़ालू होना नहीं चाहिए, पर सबके साथ कोमल और शिक्षा में निपुण और सहनशील हो। और फिर हम देखते हैं गलातियों 6 अध्याय और उसके 10 पद को। देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, लिखा है इसलिए जहाँ तक अवसर मिले हम सब के साथ भलाई करें, विशेष करके विश्वासी भाइयों के साथ। सबके साथ। कहाँ से ढूंढ के लाएंगे हम अपना दुश्मन, कहाँ के, कहाँ से ढूंढ के लाएंगे अपना बैरी, जिससे हम बैर कर सकें, जिससे हम गालियाँ दे सकें, जिससे हम झगड़ सकें, जिससे हम, अ, लोगों की भीड़ के सामने हम उसकी बुराई कर सकें। वचन तो ऐसा बताता ही नहीं है। यहाँ लिखा है इसलिए जहाँ तक अवसर मिले हम सब के साथ भलाई करें, विशेष करके विश्वासी भाइयों के साथ। हम विश्वासियों को ही सूली पर चढ़ा देते हैं। सोशल मीडिया को हमने न्याय का अड्डा बना रखा है। यहाँ पर पास्टर पास्टर की बुराई कर रहे हैं, चिल्ला चिल्ला कर अनाप शनाप बल बक रहे हैं। किसका नाम बदनाम हो रहा है? प्रभु यीशु मसीह का। यहाँ पर सिर्फ क्रिश्चियन लोग ही नहीं देख रहे हैं यूट्यूब को, फेसबुक को और सोशल मीडिया को। यहाँ पर सभी तबके के लोग हैं, सभी जाति के लोग हैं, अविश्वासी भी हैं, कमज़ोर विश्वास वाले भी हैं और ऐसे लोग भी हैं जो प्रभु में आना चाहते हैं। जब वो ये देखेंगे कि ये तो आपस में ही लड़ रहे हैं, तो फिर वो प्रभु को कैसे ग्रहण कर लेंगे। हम ठोकर का कारण बन रहे हैं। हम चाहे कितने बड़े पास्टर क्यों ना हों, हमारे पास कितने ही फॉलो-, फॉलोवर्स क्यों ना हों, अगर हमारे अंदर ये बात है कि हम किसी पास्टर की बुराई कर रहे हैं, अगर हम किसी पास्टर के अगेंस्ट खड़े हो गए हैं या हम किसी के, किसी के न्यायी बन गए हैं, तो वो वचन के अनुसार गलत है। मैं अपनी तरफ से कुछ नहीं कह रहा, मैं सारी बातें आपको वचन से पढ़कर सुना रहा हूँ। मैं अपना लॉजिक कभी भी नहीं लगाता। ये सत्य वचन है, ये सत्य वचन है जो परमेश्वर ने मुझे दिया है। Praise the Lord. हम देखते हैं फिर आगे चलकर रोमियो 12 अध्याय और उसकी 18 आयत में क्या लिखा है।
यहाँ पर लिखा है, जहां तक हो सके तुम अपने भर तक सब मनुष्यों के साथ मेल मिलाप रखो। सबके साथ लिखा है, सब मनुष्यों के साथ, अपनों के साथ नहीं, रिश्तेदारों के साथ नहीं, दोस्तों के साथ नहीं, अपने फॉलोवर्स के साथ नहीं, सबके साथ। उसमें पास्टर भी हैं, प्रभु के लोग हैं वो भी। एक बार क्या हुआ, यूहन्ना ने यीशु मसीह से आकर कहा कि प्रभु, हमने एक व्यक्ति को तेरे नाम से दुष्ट आत्माओं को निकालते देखा, हमने उसको मना किया लेकिन वो माना नहीं। यीशु मसीह ने कहा उसे मना मत करो, क्योंकि जो हमारे विरोध में नहीं वो हमारी ओर है। जब यीशु मसीह ऐसा कह सकते हैं तो हम क्या यीशु मसीह से बड़े हो गए? हम उन लोगों की बुराई कर रहे हैं जो प्रभु का ही काम कर रहे हैं, वो प्रभु का ही काम कर रहे हैं, हम उनके अगेंस्ट खड़े हो जाते हैं, तो इसका जो दंड है वो परमेश्वर हमको देगा। आइए अंत में एक वचन पढ़ के मैं समाप्त करूंगा। कुलुस्सियों तीन अध्याय और उसका पच्चीस पद, जो मैं अभी शुरू में आपको बता चुका हूँ। कुलुस्सियों तीन अध्याय और उसके पच्चीस पद को यहाँ पर इस प्रकार से लिखा है, क्योंकि जो बुरा करता है, जो बुरा करता है, ये जो कौन है? मैं और आप, सारे पास्टर, सारे सोशल मीडिया पर बिजी रहने वाले लोग, वो हैं जो। लिखा है क्योंकि जो बुरा करता है वह अपनी बुराई का फल पाएगा, वहाँ किसी का पक्षपात नहीं है। परमेश्वर किसी का पक्ष नहीं करता कि ये बहुत अच्छा प्रीचर है, ये बहुत अच्छा टीचर है, ये बहुत अच्छा दास है, ये बहुत अच्छी दासी है, मैं इसको कुछ नहीं कहूँगा। नहीं, परमेश्वर किसी को नहीं छोड़ता। जब वो दाऊद को नहीं छोड़ता, जब वो अब्राहम को नहीं छोड़ता, जब वो सुलेमान को नहीं छोड़ता, तो फिर हम और आप क्या हैं? हम और आप क्या हैं? Praise the Lord. तो हमें बहुत ही चौकस होकर चलने की ज़रूरत है। हम अपने जीवन को परमेश्वर के वचन के अनुसार व्यतीत करें, ना कि अपनी इच्छा के अनुसार। हम क्रोधित होकर दूसरों को क्या करते हैं, बुरा भला कह जाते हैं। अपने क्रोध को कंट्रोल में करें, अपनी चिड़चिड़ाहट को छोड़ दें। वचन में लिखा है कि क्रोध से परे रहे और जलजलाहट को छोड़ दे, क्योंकि इससे बुराई ही निकलेगी। Praise the Lord. हम अपने आप को परमेश्वर के आगमन के लिए तैयार करें, अपने परिवार को परमेश्वर के आगमन के लिए तैयार करें। इन बातों में उलझ कर हम शैतान के पंजे में आ जाते हैं और शैतान तो चाहता है कि फूट डाले और शासन करे। Praise the Lord. परमेश्वर इन वचनों के द्वारा हम सबको आशीष दे। आज का वचन आपको कैसा लगा ये ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिखिएगा और बताइएगा कि आपने कुछ नई बात सीखी है तो ज़रूर उसके विषय में भी मुझसे जिक्र कीजिएगा। यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे और नया वीडियो बिना व्यवधान के आपके पास पहुंच जाए। मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में आकर मुझे ज़रूर बताइए कि आपको मेरा प्रयास कैसा लग रहा है। Praise the Lord. मेरा एक और चैनल है जिसका नाम है जीसस माई लाइफ।
उसे भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में मैंने उसका लिंक डाला है, उसे क्लिक कीजिए और उसे भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मेरी हौसला अफजाई कीजिए, मेरी हेल्प कीजिए। यदि मेरी मिनिस्ट्री के लिए आप कुछ हेल्प करना चाहते हैं तो मोस्ट वेलकम. प्रभु आपको बहुत आशीष दे। और जो हमारा ट्रस्ट है प्रेरणा फाउंडेशन, उसके तहत हम ओल्ड एज होम की भी तैयारी कर रहे हैं, एक हिमाचल में और एक मेरठ के पास। तो उसके लिए भी अगर आप कुछ हेल्प करना चाहते हैं तो मोस्ट वेलकम. प्रभु आपको उसका प्रतिफल सौ गुना लौटा कर देगा। परमेश्वर आप सबको आशीष दे। आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलूंगा एक नए संदेश के साथ, एक नए वीडियो को लेकर। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए, लेकिन अपना ख्याल रखिए। Praise the Lord.